घर में किस तरह के रंग लगे हुए हैं? ये भी घर में शुबता और अशुबता पैदा कर सकते हैं। कैसे? घर में गलत रंगों का प्रियोग आपकी किस्मत को खराब कर सकता है। अगर आपने अपने घर में बिना सोचे विचारे उल्टे सीधे रंग लगाये हुए हैं, तो इससे आपकी किस्मत खराब होगी। अगर रंगों का संतुलन ठीक नहीं है, यानि कलर सही तरीके से नहीं लगाया घर में, घर में कलर का बैलेंस ठीक नहीं है, तो व्यक्ती की सोच खराब हो जाती है। अगर आप अपने घर में गाड़े रंगों का प्रियोग करते हैं, लाल रंग का प्रियोग करते हैं, हरे रंग का प्रियोग करते हैं, भूरे रंग का प्रियोग करते हैं, तो जीवन में संघर्ष बढ़ जाता है। भूरा, लाल और गाढ़ा हरा, ब्राउन, रेड और डार्क ग्रीन कलर नौकरी में समस्या बढ़ा देता है और अगर आप अपने घर में जादा तर ब्राउन कलर का इस्तेमाल करेंगे, घर में जादा तर दीवारों पर ब्राउन रंग का प्रियोग करेंगे, तो जीवन में दरिद्रता पैदा होगी आप अपना घर बनवा लेते हैं, किस जगाँ पर कैसा रंग होना चाहिए, इस बात का बहुत ध्यान रखिए और अगर आप रंगों पर ध्यान देंगे, तो आप अपने घर की अशुबता को बहुत हद तक दूर कर पाएंगे रंगों के लिए क्या उपाए करें? घर में हलके और चमकदार रंगों का प्रियोग करें लाइट कलर के और ब्राइट रंग आप अपने घर में इस्तेमाल करें और घर की जो च्छत है इसका रंग हमेशा सफेद रखें तो आपके लिए अच्छा होगा घर में ज़्यादा तर सफेद यानि वाइट और हलके पीले रंग का प्रियोग करें बहुत अच्छा होगा और अगर आपको कोई रंग समझ में नहीं आ रहा है तो पूरे घर को सफेद रंग में रखिये आपके घर में अकेले सफेद रंग के प्रियोग से शुबता बढ़ जाएगी जहाँ जहाँ गलत रंग लगाए हुए हैं उन रंगों को हटाईए पहले वहाँ पर सफेद रंग करवाईए वाइट कलर अकेला अगर पूरे घर में लगा हुआ हो अकेला ये रंग पूरे घर की अशुबता को बहुत हद तक कम कर सकता है कम कर देता है अपने घर के मुख्य द्वार पर सफेद या क्रीम रंग का अगर आप प्रियोग करें तो आपके लिए बहुत अच्छा होगा आप अपनी कुंडली के अनुसार भी अपने शुब और अशुब रंग जान सकते हैं और उसका लाइट शेड इस्तेमाल कर सकते हैं लेकिन मैं फिर कहूंगा कि अगर कोई रंग आपको समझ में नहीं आ रहा है तो आप सफेद रंग का प्रियोग करें आपको लाब जरूर होगा